आज हम बच्चों की फेवरेट Burger ki recipe लेकर आए हैं। बच्चे क्या, बच्चे बड़े सबकी फेवरेट है ये। आज हम aalu tikki burger ki recipe लेकर आए हैं। बहुत ही इजी और बहुत आसान से Burger बनने वाले हैं। बच्चों को बाज़ार से ना मंगाकर आप खुद घर पर अपने हाथों से बच्चों के लिए बच्चों के फेवरेट tikki burger बनाइए। ये आलू की टिक्की है, बहुत ही मस्त और बहुत ही जल्दी बनने वाली है। तो प्लीज़ अपने बच्चों को बाज़ार का ना खिला के आप घर पर ही Burger वगैरह जो भी बच्चे खाना पसंद करते हैं, Burger चाउमीन, आप खुद बनाइए बच्चों को घर पे और अपने हाथ से खिलाइए। देखना आपको भी मज़ा आएगा और बच्चों को खाने में मज़ा आएगा। आप खुद देख सकते हैं ये Burger हमारे बिल्कुल बाज़ार जैसे लग रहे हैं। बहुत ही यम्मी और टेस्टी Burger हैं। इनमें हमने जो भी कुछ डाला है अपने हाथों से और सारी हेल्दी सब्ज़ी वेजीज जो भी डाली हैं हमने खुद अपने हाथ से कट करके डाली हैं। आप देखना आपको भी खिलाने में मज़ा आएगा और बच्चों को भी खाने में। तो प्लीज़ अपने बच्चों को अपने घर का Burger खिलाइए और मज़े लीजिए। ये अस्सलामुअलैकुम। चलिए आज tikki burger ki recipe लेकर आए हैं जो बहुत ही मस्त और बहुत मज़ेदार सी रेसिपी है। चलिए शुरू करते हैं। ये हमने चार आलू लिए हैं जो हमने बॉईल कर लिए थे और इन्हें हम बारीक बारीक क्रश कर लेंगे। आप चाहो तो बारीक बारीक हल्का हाथ से भी आप मैश कर सकते हो, आप चाहो तो इसे कद्दूकस से आप इन्हें कस कस लें बारीक बारीक। ये टिक्की बनाने में आसानी होगी। अब हम इसमें कुछ नहीं डालना है, सिर्फ मिर्च, थोड़ी सी मिर्च और थोड़ा सा नमक इसमें हमें और कसूरी मेथी, और हमें कुछ नहीं डालना है। और थोड़ा सा इसमें कॉर्नफ्लोर डालना है। आप चाहो तो इसमें थोड़ा सा मैदा का भी यूज़ कर सकते हो, लेकिन हमने इसमें कॉर्नफ्लोर डाला है। और ये देखना, ये इतनी आसान से टिक्की बन जाती है, कोई भी बना सकता है इसको। तो घर पर ही आप बच्चों को टिक्की चाट बना के खिलाइए, tikki burger बनाकर खिलाइए, बहुत ईजिली और बहुत आसानी से बन जाता है। अब हम चीज़ों को इन्हें मिक्स कर देंगे। हमने कोई भी स्पाइस नहीं डाला इसमें, ज़्यादा तेज़ मिर्चें नहीं है जिससे बच्चों को दिक्कत हो। अब इसमें प्याज, टमाटर, शिमला मिर्च और हरा धनिया हम चॉपर में चॉप कर लेंगे। और एक तरफ हम कटोरी में मायोनीज़ और हम केचप निकाल लेंगे। इसको हमें मिक्स करना है। ये देखिए आप कितनी अच्छी से इसे मिक्स हो गई है, जिसे हम Burger पे लगाएंगे। और इसी के अंदर हमें जो हमारी वेजीज़ हैं वो डालनी है। आप चाहो तो इसके अंदर गाजर, मूली जो भी कद्दूकस करके बारीक बारीक चॉप करके आप इस मायो मायोनीज़ में जो हमने ये बनाया है ना इसके अंदर डाल दें। अब ये जो आलू का बैटर है ना, हम छोटा छोटा सा इसमें से एक बॉल लेंगे और हम इसे टिक्की की शेप दे देंगे। और इसी तरीके से आप टिक्की फ्राई करके बच्चों को टिक्की चाट भी बना सकते हो, दही सौंठ डाल के उसमें बच्चों को टिक्की चाट भी बनाकर खिला सकते हो। ये बहुत ज़्यादा ईजिली बन जाती है और आप चाहो तो इन टिक्की को बना के रख भी सकते हो और हल्का सा फिर बस फ्राई करो और फिर आप इनको बच्चों को बनाकर टिक्की चाट वगैरह गर्मा गर्म से सर्व करें। ये देखिए हमने चॉपर में सारी वेजीज निकाल ली हैं, टमाटर, हरी मिर्च, प्याज, हरा धनिया, शिमला मिर्च और हमने तो एक गाजर भी ले ली थी। इनको हमने अच्छे से चॉप कर लिया था और ये हमारी मायो मायोनीज़ और हमारी केचप है ना, इसमें डाल देंगे हम। अब ये क्या है, अलग-अलग से आप प्याज रखोगे, खीरा रखोगे तो बच्चे क्या करते हैं, बच्चे निकाल देते हैं। जो चीज़ बच्चों को पसंद नहीं होती ना, प्याज निकाल देंगे, टमाटर निकाल देंगे। इसीलिए हमने इन्हें बारीक बारीक चॉप करके, इन्हें चॉपर में चॉप करके हमने इसे मिक्स कर लिया था। बच्चों को पता भी नहीं चलेगा और बच्चों के पेट में वेजिस भी पहुंच जाएंगी।
जो हेल्दी सब्जियां होती हैं ना वो भी चली जाएंगी। हमें हेल्दी बनाना है ना बच्चों के लिए, तो इसलिए हम हेल्दी तरीके से ही बनाएंगे इसको। तो आप यही तरीका बच्चों के लिए इस्तेमाल करें। और देखिए ये हमारा ब्रेड क्रम्स है, हम सारी टिक्कियों में ये ब्रेड क्रम्स लगा देंगे। हमने सारी ही टिक्की बना ली थी ये। ये देखिए हमारे इन चार आलूओं में सात टिक्की बन के तैयार हुई हैं। हमने इन पे ब्रेड क्रम्स लगा दिया है और हम इसमें अब तेल डालेंगे। तेल इतना डालें कि टिक्की हमें डीप फ्राई नहीं करनी है, हमें इसमें सेलो फ्राई करनी है। मतलब इतनी हो कि टिक्की आधा आधा तेल में रहे और आधा इनका पोर्शन ऊपर रहे। इस बात का ध्यान रखें, तेल ज़्यादा ना हो। चाहो तो आप कम भी रख सकते हो तेल, मगर टिक्की से ऊपर नहीं आना चाहिए तेल। ये देखिए हमारी टिक्की, हमें चार टिक्की डाल दी है हमने एक बार में इसमें। और ऐसे ही हल्के हाथ से हमें जब ये हल, नीचे से हल्की सी गोल्डन हो जाए तो हम इन्हें पलट देंगे। ये देखिए कितना अच्छा एकदम गोल्डन सुनहरा कलर आया है। लग रही है ना कितनी एकदम मस्त टिक्की, जैसे बिल्कुल बाज़ार वाले बनाते हैं। बाज़ार वालों से भी हेल्दी टिक्की बना रहे हैं हम। तो ये घर पर ही बनाएं और बच्चों को खिलाएं। देखिए बच्चे कितना खुश होंगे कि हेल्दी Burger आप अपने हाथ से, एक एक चीज़ आपको अपने हाथ से बनाकर लगाकर खिलाएंगे बच्चों को तो कितना मज़ा आएगा। और आप खुद ही इत, मन इतना अंदर से आपका खुश होगा कि आप सोचेंगे कि हाँ वाकई में मैंने अपने हाथ से अपने बच्चों को हेल्दी चीज़ दी है। Burger रहेगा और आप देखो बच्चों की फेवरेट भी रहेगी और आप हेल्दी तरीके से बच्चों को दे सकते हैं। तो इसलिए हमारे तरीके से अब की बार अपने बच्चों के लिए Burger टिक्की ज़रूर बनाएं और फिर हमें भी कमेंट में बताना। और हाँ, अगर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ लाइक कर दिया करें और कमेंट में कर दिया करें, हमें बहुत अच्छा लगता है। अगर आप कमेंट करेंगे ना प्यारे प्यारे से तो हमें बहुत अच्छा लगेगा और अगली वीडियो के लिए भी हमें बनाने के लिए बहुत खुशी होगी कि हाँ आप लोगों को हमारी वीडियो अच्छी लगती है। तो प्लीज़ ज़रूर किया करें। अब ये देखिए हम दोबारा से हमने अपनी टिक्की डाल दी है। ये बहुत अच्छी तरीके से हमारी टिक्की बन के तैयार हो गई हैं। आप खुद देख सकते हैं कितनी क्रंची बनी है, बिल्कुल आ रही है ना आवाज़ आपको। बस देखिए आप कितनी क्रंची भरी बनी है बिल्कुल। अब हम एक तवे पे ना हल्का सा बटर लगाएंगे बिल्कुल और अपने पाव सेक लेंगे। ये जो हमारे पाव थे हमने बीच में से कट कर लिए थे इनको। ये नीचे नीचे का हिस्सा है और फिर हम दोबारा ऊपर का हिस्सा सेकेंगे। ये हमारी बेटी लगी हुई थी साथ में, वो कहने लगी ना अम्मी पहले नीचे का सेक दो फिर ऊपर का पीसेस सेक देना इसके। तो इसी तरीके से आप इनको हल्के हल्के से बटर से बस हल्का सा सेक लें बस इनको। देखिए आप इतने मज़ेदार से आप अपने बच्चों के लिए बनाकर खिलाएंगे। हमने बच्चों ने और बड़ों ने भी मज़े ले लेकर खाए थे, सबको बहुत टेस्टी Burger लगा था ये। और मुझे क्या होता है कि बाज़ार में जो बाज़ार वाले वो डालते हैं ना इसमें सब्ज़ी वगैरह बड़े बड़े प्याज खीरा वगैरह डालते हैं, वो मुझे सही नहीं लगता है। और हमारे बच्चे क्या करते हैं, खीरा निकाल देंगे, बच्चों को प्याज अच्छी नहीं लगती, किसी को खीरा पसंद नहीं, किसी को टमाटर पसंद नहीं है, तो वो अलग-अलग निकाल के डाल देते हैं। मैंने सोचा हम इनको चॉप करके अच्छी तरीके से डाल देंगे, बच्चों को पता ही नहीं चलेगा क्या टमाटर है क्या प्याज है।
और हेल्दी सब्ज़ी भी इनके पेट में चली जाएगी। तो इसी तरीके से आप जब भी बनाएं तो आप इसी तरीके से बनाएं। इनको चॉप करके बारीक सब्जियों को, सब जो भी सब्ज़ी आपके पास अवेलेबल हो वही आप चॉप करके डाल सकते हैं इसके अंदर। बहुत मज़े की लगती हैं ये। अब ये देखिए, चलिए हमारी ये पाव सिक गए हैं Burger पाव। अब हम इनमें बहुत सारी सी मेयोनीज़ और ये सब्ज़ी भर के जो हमने सब्ज़ी डाली है ना, खूब सारी भर के लगाई है इस पर। बच्चों को नुकसान भी नहीं देगा और जितना भी चाहो आप इसमें सब्जियां तो हैं ही, खूब सारा सारा लगा दिए अपने बच्चों के लिए चम्मच भर भर के। ये देखिए हमारे नीचे की तरफ हमने ज़्यादा लगाई है और हल्का ऊपर हम हल्का हल्का से ही लगाएंगे। इससे क्या होगा कि खाते टाइम जो है ना बच्चों ये बाहर नहीं निकलेगा। इसी तरीके से आप ऊपर की साइड हल्का हल्का लगाएं और नीचे की साइड काफ़ी सारा सा लगा दें। ये बहुत ईज़िली बन जाते हैं और झटपट से बन के तैयार होने वाले Burger हैं ये होममेड Burger. आप अपने घर पर ही बनाइए और बच्चों को खिलाइए। ये देखिए कितनी जल्दी झटपट से बन गए ना। बाहर से सोचना पड़ता है बच्चों के लिए अनहेल्दी चीज़ मंगाएं नहीं मंगाएं, कैसे खिलाएं कैसे नहीं खिलाएं, पता नहीं कैसे कौन कैसे हाथों से बना रहा होगा, कैसे बना रहा होगा। आप खुद ही झटपट से ये मुश्किल से 10 से 15 मिनट में ये हमारे Burger एकदम बन के तैयार हो जाते हैं। बहुत ही हेल्दी और टेस्टी ये Burger बन के तैयार होते हैं और आप भी खाइए, अपने बच्चों को भी खिलाइए और मेहमान आए तो उनको भी खिलाइए। ये बहुत मज़ेदार और मज़े के Burger हमारे बन के तैयार हुए हैं। तो प्लीज़ Ek bar ज़रूर अच्छा सा हमारे कमेंट लिख दिए हमारी वीडियो में और प्लीज़ लाइक भी करें बच्चों के लिए, अपने बच्चों के लिए सोच के करें कि आज हम सभी के बच्चों के लिए ये रेसिपी लेकर आए हैं। बहुत मज़े की रेसिपी है और हेल्दी है, आप खुद ही देख सकते हैं। हमने इसमें जो सारी वेजीज़ वगैरह जो डाली हैं बिल्कुल हेल्दी तरीके से और अनहेल्दी इसमें कुछ भी नहीं है। तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करें और इनका Burger का मज़ा लीजिए। ये देखिए हमारे ये चार आलूओं में सात टिक्की बन के तैयार हुए, साथ ही Burger. तो प्लीज़ इंजॉय कीजिए।